तो यह है दोस्तों Redmi Note ten Pro और इसे बाय करके मुझे पैंतालीस पचास दिन हो चुका है और पैंतालीस पचास दिन का एक्सपीरियंस आपके सामने शेयर करूंगा। वैसे अभी इसकी प्राइस जो चल रही है दोस्तों छः एक सौ अट्ठाईस का साढ़े सत्रह हज़ार। कंपनी वाला दोस्तों सियाना बन के पाँच सौ रुपये बढ़ा दिया, क्योंकि ये सेट बहुत ही ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी और बेस्ट एक्सपीरियंस आपको देता है। तो दोस्तों इस आज के वीडियो में हम बात करेंगे इसके दोस्तों पैंतालीस दिन का रिव्यू दूंगा कि इस फ़ोन को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए आज के डेट में, क्या ये वैल्यू फॉर मनी है या किसी और फ़ोन के साथ जाना चाहिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वैसे दोस्तों पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि इस तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिल सके। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, क्या साढ़े सत्रह हज़ार में छः एक सौ अट्ठाईस वाला वेरिएंट आपके लिए सही रहेगा। वैसे दोस्तों इस प्राइस रेंज में दो फोन है। पहला है नार्जो थर्टी प्रो जो दोस्तों फाइव जी फोन है, वो एक अलग कैटेगरी में आता है। दूसरा जो है दोस्तों रियलमी एट प्रो। अब ये दोस्तों ये Realme eight Pro जो है अभी पाँच सौ रुपये सिर्फ इससे ज़्यादा महंगा है, बाकी सारा कुछ सेम है दोस्तों। लेकिन वहाँ पर जो मिलता है यहाँ पर नहीं मिलता, और यहाँ पर जो मिलता है दोस्तों वहाँ तो दूर दूर तक का नहीं मिलता। तो दोस्तों Realme eight Pro में सिर्फ खास बात यह है कि वहाँ पर एक चीज़ अच्छा है जो एक सौ आठ मेगापिक्सल का सेंसर मिलता है, जिसका दोस्तों यूज़ बहुत ही कम यूजर्स करते हैं क्योंकि प्रो मोड में जाके फोटो कोई नहीं खींचते। दूसरा चीज नार्जो थर्टी प्रो, ये जो है फाइव जी चिपसेट है इसमें दिया गया है। बाकी दोस्तों फोन में ऐसा कुछ खास नहीं है जो दोस्तों इसको टक्कर दे पाए, क्योंकि दोस्तों इसमें सुपर एमोलेड डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है जो वन ट्वेंटी हर्ट्ज के साथ आता है। दूसरा चीज इसका प्राइस भी जबरदस्त है, बिल्ड क्वालिटी भी आपको पता है दोस्तों इसका। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों इसमें क्या क्या खास है। सबसे पहले बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की। गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन दी गई है और देख सकते हैं दोस्तों बैक वगैरह में भी काफी जबरदस्त डिजाइन है। दोस्तों इस फोन को सिर्फ एक चीज है फ्लैगशिप नहीं बनाता, वो दोस्तों इसका साइड का एजेस जो है वो प्लास्टिक दिया गया है। अगर ये मेटल बिल्ड रहता दोस्तों तो ये एक फ्लैगशिप फोन बोल सकते थे, लेकिन काफी स्लिम ट्रिम और जबरदस्त डिजाइन के साथ आता है और इन हैंड फील भी दोस्तों इसका काफी जबरदस्त लगता है। और इसका दोस्तों जो डिस्प्ले दिया गया है वो भी काफी जबरदस्त है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का super AMOLED six point six seven inch का दिया गया है, जो दोस्तों पंच होल के साथ आता है। और पंच होल दोस्तों बहुत ही ज्यादा छोटा है जो नोटिसेबल भी नहीं देखता है। बात करते हैं दोस्तों इसका चिन्ह वगैरह भी बहुत ही कम दिया गया है। अगर वीडियोस वगैरह आप देख रहे हैं तो काफी जबरदस्त एक्सपीरियंस आपको देखने को मिलेगा इस फोन में दोस्तों। तो यही होती है इसकी build quality. U S B type C के साथ आता है, डुअल स्टीरियो स्पीकर आता है, जो हम आगे बात करेंगे कि उसमें खास क्या है और भी बहुत सारी चीज है। बात करते हैं दोस्तों इस फोन के कैमरे की, जो सबसे हाईलाइटिंग फीचर्स है दोस्तों sixty four megapixel, eight megapixel, five और टू मेगापिक्सल। फाइव मेगापिक्सल का जो मैक्रो है वो दोस्तों सत्रह, ये जो अंडर ट्वेंटी थाउजेंड है इसमें सबसे जबरदस्त सुपर मैक्रो सेंसर इसमें मिलता है और मैक्रो इसका दोस्तों अंडर ट्वेंटी थाउजेंड में सबसे जबरदस्त है। कैमरा जो है दोस्तों अंडर ट्वेंटी थाउजेंड में मैं ऐसा बोलूंगा कि दो नंबर पे आता है, क्योंकि दोस्तों एक नंबर में मैं ऐसा बोलूँगा कि एक ही फ़ोन है Redmi Note ten Pro Max या फिर दोस्तों Realme eight Pro थोड़ा सा उसके नीचे है, लेकिन दोस्तों इसको Realme eight Pro के बराबर बोल सकते हैं। बस दोस्तों अगर प्रो मोड में खींचेंगे वो थोड़ा सा आगे निकल जाता है एक सौ आठ मेगापिक्सल के वजह से, वरना दोस्तों कैमरा क्वालिटी सेम है। लेकिन दोस्तों Realme eight Pro में आपको सुपर मैक्रो नहीं मिलता जो दोस्तों इस फोन में मिलता है, और इसका सुपर मैक्रो दोस्तों Find X three Pro के जैसा है, सेम टू सेम दोस्तों। तो इस तरह का कुछ इसमें दोस्तों कैमरा सेंसर देखने को मिलता है। सेल्फी कैमरा भी दोस्तों डिसेंट सा दिया गया है। लेकिन दोस्तों अब बात करते हैं इसके बैटरी कैपेसिटी और चार्जिंग की। तो दोस्तों चार्ज होने में इसे एक घंटा बीस मिनट लगता है, ये पक्की बात है। लेकिन दोस्तों अभी M I U I twelve point five point two का जो अपडेट आया है उसके बाद दोस्तों मुझे बैटरी बैकअप इसकी काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिल रही है, जो पहले का बनिस्बत अभी काफ़ी ज़बरदस्त है। इस पर मैंने डिटेल वीडियो कर दिया है दोस्तों कि बैटरी वगैरह कैसा मिल रहा है, क्या परफॉर्मेंस है, सब कुछ दोस्तों कार्ड में दिए हुए हैं, और अनबॉक्सिंग वगैरह देखना है तो वो भी आप देख सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों साउंड की, तो डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया गया है जिसकी वजह से दोस्तों इसमें हैप्टिक फीडबैक भी मिलता है। जैसे आप गेमिंग वगैरह करेंगे तो आपको दिखाते हैं। जैसे दोस्तों मैं पबजी ऑन किया, सिर्फ टेस्टिंग के लिए खेल रहा हूँ दोस्तों, ऐसा मत समझिए कि मैं खेलता हूँ टेस्टिंग के लिए, क्योंकि कॉल ऑफ ड्यूटी में थ्री डी साउंड इफेक्ट वगैरह नहीं मिलता जो दोस्तों पबजी में मिलता है, तो मैं पबजी में खेल रहा हूँ। यहाँ पर ऑन कर दिया गेम, और गेम को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड के करके दोस्तों यहाँ पर हम लेके चलते हैं। तो आप देखेगा ये जो प्लेयर है दोस्तों, ये जो प्लेयर है एक तरफ से गोली चला रहा है, तो देखिए अभी मान लीजिए कि लेफ्ट तरफ चला रहा है तो लेफ्ट तरफ का स्पीकर से साउंड आएगा और हैप्टिक फीडबैक भी दोस्तों आपको उधर से ही मिलेगा। और राइट पे मारेगा दोस्तों, जब हम राइट पे टिल्ट करते हैं दोस्तों तो राइट के तरफ से साउंड आता है, जो काफ़ी अमेजिंग है। मतलब दोस्तों थ्री डी साउंड आपको गेमिंग भी, भी देखने को मिलेगा। और दोस्तों जब ये साउंड आता है तो हल्का सा वाइब्रेट भी करता है फ़ोन जो दोस्तों इसका हैप्टिक फीडबैक जो इसमें मोटर दिया गया है, जो अलग टाइप का मोटर है, जो फ्लैगशिप मोटर है दोस्तों, ये नॉर्मल हैप्टिक फीडबैक इसमें नहीं दिया जाता है, जो वो वाला मोटर नहीं है दोस्तों जिसमें हल्का हल्का घूमता है, उस तरह का मोटर नहीं दिया गया है। इसमें दोस्तों डेडिकेटेड एक अलग टाइप का हैप्टिक मोटर दिया गया है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़बरदस्त आपको एक्सपीरियंस मिलता है। मतलब हल्का हल्का फ्लैगशिप जैसे R O G phone five वगैरह जैसा फ़ोन है दोस्तों, उस तरह का हैप्टिक फीडबैक इसमें देखने को मिलता है। अब बात करते हैं दोस्तों इसके प्रोसेसर के। Snapdragon seven thirty two G L processor है ये दोस्तों। प्रोसेसर मैं ऐसा बोल सकता हूं कि ये स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी से थोड़ा सा फास्टर है, लेकिन उसी के बराबर है दोस्तों। लेकिन ऐसा बताया जा रहा है दोस्तों, बहुत सारे लोग टेस्ट भी किए, मैं तो टेस्ट नहीं किया, लेकिन इसका एंटूटू बेंचमार्क स्कोर तीन लाख तीस हज़ार के करीब आ रहा है अभी दोस्तों। जो नया अपडेट आया है ट्वेल्व पॉइंट फाइव के बाद दोस्तों इसका स्पीड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया, और मैं भी दोस्तों इसको ऑब्जर्व कर रहा हूँ, जब गेमिंग वगैरह मैं करता हूँ तो वहाँ पर देखने को मिलता है। और एक सौ बीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ दोस्तों गेमिंग काफ़ी ज़बरदस्त हो जाता है इसका, जो दोस्तों एक अलग और नेक्स्ट लेवल पे लेके जाता है। बात करते हैं दोस्तों अब इसके यूआई की, जिसमें दोस्तों बहुत सारी टेंशन दी गई थी। तो दोस्तों जब ये फ़ोन लॉन्च हुआ था तो इसका यूआई उतना ज़बरदस्त नहीं था, क्योंकि उस टाइम दोस्तों ट्वेल्व का अपडेट चल रहा था, लेकिन ट्वेल्व पॉइंट फाइव के बाद दोस्तों चार ही बग मुझे मिले, बाकी बग दोस्तों मुझे देखने को नहीं मिले। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं अब यूआई की, तो यूआई दोस्तों इसका काफ़ी ज़बरदस्त हो गया। जैसे दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं फ्लोटिंग विंडो का, तो फ्लोटिंग विंडो दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त है। मतलब मल्टीटास्किंग अगर आप करेंगे तो फ्लोटिंग विंडो बहुत ही ज़्यादा काम आता है दोस्तों, जो काफ़ी ज़बरदस्त है। बात करते हैं दोस्तों इसका मोबाइल को आप खुद भी टेस्ट कर सकते हैं। इसके अबाउट सेक्शन में जाके दोस्तों कर्नल में अगर पाँच छः बार टैप करेंगे उसके बाद दोस्तों एक सेक्शन खुलेगा लंबा सा, और वहाँ पर दोस्तों सारा कुछ आपका दिया गया है जो दोस्तों आपको टेस्ट करना है। तो इस फोन में दोस्तों आपको डेडिकेटेड दोस्तों ऑप्शन दिया गया है कि आपके मोबाइल में प्रॉक्सिमिटी सेंसर काम कर रहा है नहीं कर रहा, सारा कुछ दोस्तों आपको पता चलता है इस फोन में। तो ये काफी जबरदस्त ऑप्शन है। करते हैं दोस्तों गेम टर्बो मोड की, तो गेम टर्बो मोड दोस्तों इसका काफी जबरदस्त है, बहुत सारी चीज दी गई है। जैसे दोस्तों म्यूजिकल वॉइस वगैरह दिया गया है, लेडीज का वॉइस आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं अलग अलग तरह का दोस्तों यहाँ पर गेस्चर वगैरह और शॉर्टकट वगैरह दिया गया है दोस्तों। और गेमिंग के लिए खास दोस्तों यहाँ पर टच वगैरह सैंपल वगैरह दिया गया है, जो काफी अमेजिंग इस फोन को बनाता है। बात करते हैं दोस्तों टूल बॉक्स की, तो ये सबसे मजेदार और जबरदस्त फीचर्स है, अपने हिसाब से रिफ्रेश रेट सेट कर सकते हैं। दूसरा चीज दोस्तों इसके साउंड वगैरह को इन्हेंस कर सकते हैं अपने हिसाब से दोस्तों, आपको जैसा मर्जी चाहे वैसा कर सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों सुपर लाइव वॉलपेपर की, तो ये दोस्तों सबसे अलग फीचर्स है इस फोन का, जो दोस्तों रेडमी के फोन में आता है। इस फोन में तो नहीं आया, लेकिन कैसे डालना है वो हम टेलीग्राम में आप हमारे साथ जुड़ जाए तो वहां पर सारी चीज आपको देखने को मिलेगी। और दोस्तों सबसे बड़ी चीज कि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट नहीं दिया गया, लेकिन दोस्तों ये जो है डबल टैप वाला फिंगर, ये काफ़ी अमेजिंग है। मतलब दोस्तों आप इस तरह से करेंगे तो कैलकुलेटर ओपन हो जाता है, जो दोस्तों आपको स्क्रीन में दिखता होगा या नहीं, देख लीजिए आपके सामने करते हैं तो इस तरह से जैसे टैप करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर कैलकुलेटर ओपन हो जाता है, जो काफ़ी अमेजिंग है। यहाँ पर फोकस नहीं हो रहा, लीजिए फोकस कर दिए, तो इस तरह का है। बात करते हैं थीम की दोस्तों, तो थीम अलग अलग इसमें कस्टमाइज कर सकते हैं, आपको जैसा मर्जी चाहे वैसा रख सकते हैं। तो दोस्तों यही कुछ खासियत है इस फोन की दोस्तों। अब करते हैं इसके कॉन्स की दोस्तों, तो इसमें क्या क्या खराबी दी गई है। तो सबसे पहले इसका यूआई, इसका यूआई दोस्तों थोड़ा सा और इंप्रूवमेंट की जरूरत है। जैसे नोटिफिकेशन में दोस्तों प्रॉब्लम आता है। दूसरा चीज दोस्तों वॉल्यूम लॉकर जो दिया गया है ब्लर नहीं होता है जब नोटिफिकेशन ऑन रहता है तब। डार्क मोड में दोस्तों इसका प्रॉब्लम दिया गया है। और दोस्तों जब आप गेम खेलते रहेंगे और वहां पर कॉल आ गया दोस्तों तो साउंड दब जाता है, मतलब दोस्तों जो बात करेंगे वो साउंड जाएगा, उसके बाद दोस्तों कॉल कटने के बाद गेम का जो साउंड है वो दब जाता है। अगर हेडफोन में खेल रहे तो नहीं होता, लेकिन स्पीकर में खेल रहे तो ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो यही दोस्तों चार प्रॉब्लम देखने को मिली दोस्तों इस फोन में अभी तक मुझे, बाकी दोस्तों हमको देखने को नहीं मिला कोई भी प्रॉब्लम। तो दोस्तों आप इसे लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, तो सिंपल सा बात कर रहे हैं। अगर पंद्रह दिन दस दिन पहले बोलते तो मैं बोलता कि ये वैल्यू फॉर मनी है, लेकिन दोस्तों आज के डेट में ये वैल्यू फॉर मनी नहीं है, क्योंकि दोस्तों आईकू जेड थ्री सिर्फ डेढ़ हज़ार रुपये और लगाना होगा और वो फोन आप ले सकते हैं, या फिर दोस्तों तीन चार हज़ार रुपये और लगाकर दोस्तों आप जा सकते हैं वन प्लस सी ई के तरफ, not C ई जो लॉन्च हुआ है दोस्तों बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे तेईस हज़ार रुपये में, वो भी वैल्यू फॉर मनी है। बाकी दोस्तों अगर आपकी बजट एकदम टाइट है, साढ़े सत्रह हज़ार में अगर आपको फ़ोन लेना ही है तो ये फ़ोन दोस्तों आपको वैल्यू फॉर मनी देगा साढ़े सत्रह हज़ार में, ये अभी भी बेस्ट है। और दोस्तों एक्सपीरियंस वगैरह भी ज़बरदस्त है। और और भी कोई वीडियो चाहिए दोस्तों तो सारा वीडियो हमारे चैनल पे है, तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और मोबाइल के प्ले लिस्ट में जाइए, मोबाइल के सेक्शन में जाइए दोस्तों, मोबाइल के प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पर इस फ़ोन का सारा डिटेल आपको मिल जाएगा। जिस तरह से वीडियो चाहिए वो भी मिल जाएगा दोस्तों। और कोई भी सवाल है तो आप दोस्तों हमसे कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो उम्मीद है पसंद आया हो, पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, नया मेहमान है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। इस तरह का अमेजिंग वीडियो हम देते रहते हैं। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।